Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा पैंट में पॉकेट लगाने के या फिर पॉकेट बनाने के दो बहुत ही आसान तरीके। और फ्रेंड्स साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देता हूँ, अगर आप स्टिचिंग का शौक़ रखते हो, घर बैठकर सिलाई सीखना चाहते हो, तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। फ्रेंड्स पैंट के अंदर पॉकेट लगाने के लिए सबसे पहले देखिए पैंट के दोनों पल्ले हैं फ्रंट वाले, क्योंकि पॉकेट हमेशा आगे की तरफ लगती है। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जो भी तरीके बताऊंगा पैंट में पॉकेट लगाने के, आपको किस प्रकार से लगाना है। सबसे पहले एक पल्ले को उठा लें, ये देखिए पैंट का एक पल्ला है, ये वाला फ्रंट वाला। दूसरे वाले पल्ले में आपको दूसरा तरीका बताऊंगा, पहले इसमें मैं आपको सिंगल तरीका बताता हूँ। ये पल्ला है, उल्टी तरफ ही आपको हमेशा निशान लगाना है। ये देखिए उल्टे का मतलब समझते हो आप, जैसे कि कपड़े में एक तरफ शाइनिंग होती है, एक तरफ शाइनिंग नहीं होती। जैसे ये देखिए ये कपड़ा सीधा है, निशान हमेशा आपको उल्टी तरफ ही लगाने हैं। तो पॉकेट लगाने का सिंपल तरीका क्या है, देखें जो पहला तरीका वो ये है, ऊपर से आपको एक निशान लगाना है दो इंच की दूरी पर। ये देखें दो इंच की दूरी पर एक निशान लगाया और उसके बाद एक निशान आपको लगाना है छः इंच की दूरी पर। ये देखें इस प्रकार से आपको दो निशान लगाने हैं बस। और पैंट में पॉकेट लगाने का ये जो जनरली हम पॉकेट लगती है पैंट में इसी प्रकार से लगती है। तो ये तो हो गया बिल्कुल सिंपल तरीका। ऊपर से दो इंच की दूरी पर आपको एक निशान लगाना है और पॉकेट में हाथ डालने के लिए जो स्पेस चाहिए वो चाहिए छः इंच का, तो छः इंच का आपको निशान लगाना है। अब इसके बाद दोस्तों जो पॉकेट होती है, पॉकेट की कटिंग किस प्रकार से की जाती है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स पॉकेट की कटिंग करने के लिए देखिए आपको एक कपड़ा लेना है, कपड़े को इस प्रकार से करना है आपको डबल, और डबल करने के बाद जो पॉकेट की लंबाई ली जाती है वो साढ़े चौदह या फिर पंद्रह इंच आप रख सकते हो। रही बात पॉकेट की चौड़ाई की, वो आपको रखनी है छः इंच, ये देखिए, और इस प्रकार से छः इंच पे बिल्कुल सीधा आपको एक निशान इस प्रकार से लगा लेना है। और इसके बाद दोस्तों पॉकेट नीचे की तरफ से कभी भी सीधी नहीं की जाती, इसको हल्का सा आपने इस प्रकार से कर्व देना है, ये देखें हल्का सा कर्व देना है और इस कर्व पर करनी है कटिंग। तो पॉकेट की कटिंग दोस्तों मैंने कर ली है। अब इस पॉकेट को लगाने का तरीका देखें क्या है। आपको पॉकेट को रखना है सीधा, ये देखिए सीधे तरफ से रखा हूँ मैं पॉकेट को इस प्रकार से, इसका उल्टा हिस्सा है, पॉकेट को सीधा रखना है। और ये जो पैंट का जो पार्ट है यानी पैंट का जो पल्ला है इसको रखना है इसके ऊपर आपने इस प्रकार से। अब फ्रेंड्स आपको लगानी है एक सिलाई। सिलाई कैसे लगानी है, सिलाई आपको यहाँ से स्टार्ट करनी है इस जगह से और यहाँ पर लाके सिलाई को ख़त्म कर देना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए सिलाई मैंने लगा ली है। सिलाई को लगाने के बाद अब आपको लगाना है कट। ये देखिए कट आपको इस जगह लगाना, जो ये निशान लग रहा है ना चौक से, इस जगह कट लगाना है आपको इस तरह से, और एक कट आप इधर इस प्रकार से लगा लें। अब कट लगाने के बाद फ्रेंड्स क्या करना है आपको, अब ये देखिए ये जो पॉकेट वाला जो पार्ट है यानी कि जो पॉकेट जो है इसको आपने इस प्रकार से थोड़ा सा नाखून से प्रेस करना है। नाखून से प्रेस करने के बाद अब ये जो मैंने कट लगाए थे ये देखिए इस प्रकार से, और कट आपके इस प्रकार से आपको नज़र आने लग जाएंगे। अब आपको क्या करना है, अब इस जगह से ये जो कट मैंने लगाए थे यहाँ से आपको सिलाई स्टार्ट करनी है। आप चाहें तो किनारे की सिलाई लगा सकते हो या फिर आप चाहें तो इधर से एक पैर की सिलाई दूरी पर भी इस प्रकार से लगा सकते हो। ये सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये सिलाई मैंने लगा ली है और हालांकि मैंने ये जो सिलाई लगाई है इसको सिलाई को बोलते हैं एक पैर की सिलाई। आप चाहें तो यहाँ पर किनारे की सिलाई भी लगा सकते हो। अब इसके बाद जो इसमें अगला काम है वो मैं आपको समझाऊंगा काउंटर पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये सिलाई मैंने लगा ली है। अब इस सिलाई को लगाने के बाद आपको क्या करना है, अब आपको ये जो पॉकेट है ना ये वाली, इस पॉकेट को आपने इस प्रकार से रखना है। जब आप इसे इस प्रकार से रखोगे तो ये देखिए आपको काफ़ी हद तक नज़र आ रही होगी कि पॉकेट हमारी आधी अधूरी तैयार है। अब फ्रेंड्स इतना काम करने के बाद जैसे मैंने आपको बता दिया है कि इसे आपने इस प्रकार से रखना है, लेकिन इसे इस प्रकार से रखना नहीं है, इसे आपने अंदर की तरफ फोल्ड करना है। कैसे, सिर्फ इतने हिस्से को उठाएं और अंदर की तरफ इसे इस प्रकार से रखते हुए यहाँ पे सिलाई लगाएं। इस तरह से दोस्तों सिलाई लगाने से क्या होता है कि आपकी जो पॉकेट की जो नीचे वाली सिलाई है ये बिल्कुल गुम तरीके से बनेगी। मैं आपको दोबारा रिपीट कर देता हूँ, पॉकेट आपकी आएगी ऐसे ही, लेकिन इसे आपने रखना इस प्रकार से, ये देखिए अंदर की तरफ रखते हुए यहाँ पर आपको एक सीधी सिलाई लगानी इस प्रकार से। ये सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए सिलाई मैंने लगा ली है। सिलाई को लगाने के बाद अब इसे आपने इस प्रकार से सीधा करना है, देखें, और इसका जो कॉर्नर है नीचे वाला ये आपको कैंची की मदद से इस प्रकार से निकालना है। ये देखें कैंची की मदद से इसको निकालना अच्छी तरह से। और इसके बाद दोस्तों ये अब आपको मैं दिखा देता हूँ कि ये जो पॉकेट है आपकी किस प्रकार से गुम बनेगी। ये देखें ये जो पॉकेट है आपकी इस प्रकार से आपको नज़र आएगी। ये देखें जैसे आप पॉकेट के अंदर हाथ डालोगे तो नीचे की जो सिलाई है ना ये वाली, ये गुम हो चुकी है। आप देख सकते हो सिलाई आपकी अंदर की तरफ जा चुकी है। अब आपको इसके ऊपर भी एक सिलाई लगा लेनी है ताकि अपनी जगह ये सेट हो जाए। तो ये दोस्तों सिलाई लगाने के बाद फिर आपको अगला काम जो क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड्स नीचे मैंने सिलाई लगा ली है। अब नीचे सिलाई लगाने के बाद आपको क्या करना है, ये जो साइड से ओपन है ना आप देख सकते हो ये अलग है इस जगह से। अब इस चीज़ को आपने कवर करना है, किस प्रकार से कवर करना है ये देखें, इसको इस प्रकार से रखें और सीधी एक सिलाई लगा दें, देखें इस प्रकार से। फ्रेंड्स ये सिलाई लगाते समय याद रखना है आपको कि ये जो पॉकेट है इसके साथ अटैच ना हो जाए। और आप देख सकते हो पॉकेट हमारी इस प्रकार से तैयार हो चुकी है। ये पॉकेट लगाने का पहला जो तरीका मैंने आपको बता दिया है। अब इसके बाद दोस्तों जो मेन काम है ऊपर से अभी देख सकते हो आप अलग ही यहाँ से, तो यहाँ पर आपको अभी नहीं जोड़ना, पहले इसमें आपको आगे जो प्लेट होती है पैंट में उस प्लेट को लगा लेना है। ये देखिए ये जो प्लेट है इसकी प्लेट के निशान लगाए पहले, उसके बाद ऊपर वाले पार्ट को हम जोड़ लेंगे। तो ये जो प्लेट के मैंने मार्क कर रखे हैं इसको ऐसे के ऐसे पकड़ते हुए यहाँ पर सिंपल तरीके से आपको प्लेट्स लगानी है।
ये प्लेट्स की जो स्टिचिंग है वो मैंने कर ली है। अब इसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, आपको ये जो बचा हुआ ऊपर से जो खुला स्पेस है ना, इसको आपने इस प्रकार से अटैच कर लेना है। और इसके बाद ये एक्स्ट्रा जो कपड़ा है इसकी आप कर लें कटिंग। तो फ्रेंड्स ये था पहला तरीका पैंट में पॉकेट लगाने का, जो मैंने आपको बहुत आसान तरीके से बताने की कोशिश की है। और अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ दूसरा तरीका पैंट में पॉकेट लगाने का। तो फ्रेंड्स ये पैंट का है दूसरा वाला हिस्सा, वो जो हिस्सा था वो था लेफ़्ट वाला और ये है राइट वाला। अब राइट वाले हिस्से में मैं आपको अलग तरीके से बताऊंगा पैंट की जो पॉकेट है किस प्रकार से आपको लगानी है। ये इसका दूसरा तरीका है। तो देखिए दोस्तों निशान आपको कैसे लगाने हैं। निशान हमेशा आपको उल्टी तरफ लगाने हैं। ये उल्टा रख लिया इसको मैंने। अब इसमें आपको करना क्या है, सबसे पहले दोस्तों इधर से आपको एक निशान लगाना है। ये निशान आपको लगाना है लगभग सवा दो इंच की दूरी पर। ये सवा दो इंच की दूरी पर मैंने निशान लगाया और एक निशान आपको इधर से लगाना है, वो लगाना है आपको आठ इंच की दूरी पर। ये देखिए इस प्रकार से। अब आपको लेना है एक स्केल और इस स्केल को दोस्तों आपने इस प्रकार से रखना है। ये जो आठ इंच वाली दूरी पर मैंने निशान लगाया है, यहाँ पर आपको आधा इंच का इस प्रकार से निशान लगाना है पहले और इसे आपस में इस प्रकार से मिलाना है। ये देखिए, ठीक है। अब ये जो आधा इंच का निशान है दोस्तों वो तो केवल यहीं तक है, लेकिन इसको बिल्कुल नीचे तक आपको लेकर जाना है। ये देखें इस प्रकार से नीचे जहाँ तक आ रहा है बिल्कुल नीचे तक ले जाएं। कहने का मतलब मेरा ये है, ये जो दूरी है वो तो आपको आठ इंच पर ही रखनी है, ये जो निशान है। बाकी नीचे जितना भी जा रहा है इसको जाने दो, क्योंकि इस लाइन को बिल्कुल सीधी नीचे तक आपको लेकर आना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको उठानी है पॉकेट। पॉकेट कटिंग का तरीका मैंने आपको अभी बता ही दिया है, पॉकेट सेम उसी प्रकार से कटेगी। अब करना क्या है, इसको रखा मैंने उल्टा, पॉकेट को रखा है मैंने सीधा। और ये जो पॉकेट है दोस्तों बहुत आसानी से लग जाती है। ये देखें इसको लगाने का जो तरीका है बहुत ही आसान है। ये देखिए इस पॉकेट को इस प्रकार से रखा, सीधी ये जो मैंने ड्रॉ करी है लाइन, इसी लाइन पे आपको सीधी एक सिलाई लगानी है। और इस सिलाई को लगाने के बाद अगला प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये सिलाई मैंने लगा ली है। अब इस सिलाई को लगाने के बाद ये जो पॉकेट है आपकी, इस पॉकेट को आपने इस प्रकार से करना है और यहाँ पर आपको नाखून से इस प्रकार से प्रेस कर लेनी है। और प्रेस करने के बाद जैसे अभी मैंने आपको बताया था पॉकेट के ऊपर मैंने सिलाई लगाई थी, उसी प्रकार से सीधी इसके ऊपर आपने सिलाई लगानी है। आप चाहे किनारे के लगाओ, चाहे इसमें सिलाई आप आधे इंच की लगा सकते हो। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये सिलाई मैंने इस प्रकार से लगा ली है। अब इसमें भी आपको वही काम करना है। ये जो पॉकेट है, पॉकेट को आपने इस प्रकार से पकड़ते हुए यहाँ पर बिल्कुल सिंपल तरीके से जैसे मैंने अभी बताया था सिलाई लगानी है, उसे आपने सीधा कर लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से जो पॉकेट का नीचे वाला पार्ट है इसको मैंने रेडी कर लिया है, सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद जब इसको मैं सीधा करूँगा इस प्रकार से, तो अब इसमें दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर एक सिलाई लगानी है। देखिए क्योंकि यहाँ से अलग है तो ये जो सिलाई आपकी इस प्रकार से आएगी, ये देखिए ये सिलाई आपकी इस प्रकार से आती हुई यहाँ से आपको सिलाई को निकाल देना है। ठीक है, पहले इतनी सिलाई को लगा लेते हैं और उसके बाद दोस्तों इधर से हम दो इंच सवा दो इंच का जो हमने मार्जिन रखा था उतना ही गैप लेते हुए ये देखिए यहाँ से सवा दो इंच की दूरी रखते हुए ये सवा दो इंच है, तो यहीं से आपको जो है सिलाई स्टार्ट करनी है। लेकिन ये सिलाई भी आपको कब लगानी है, पहले आपको यहाँ पर लगा लेनी है इसकी प्लेट। तो दोस्तों पहले ये सिलाई लगाऊंगा, उसके बाद इसमें मैं प्लेट लगाऊंगा।
तो दोस्तों प्लेट भी मैंने लगा ली है और ये साइड की सिलाई भी मैंने लगा ली है। अब इस सिलाई को आपने कैसे लगाना है, देखें यहाँ से सिलाई स्टार्ट करेंगे और यहाँ से सवा दो पे मैंने निशान लगा ही लिया है, सवा दो इंच की दूरी पर। ये सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा जो कपड़ा इसकी कटिंग कर लें। और इसके बाद दोस्तों जब आप इसमें हाथ डालेंगे, ये देखिए तो काफ़ी बड़ा स्पेस है, इतना बड़ा स्पेस यहाँ पे नहीं होता। तो इसके लिए आपको क्या करना है, क्योंकि जब साइड का जो पीछे का पल्ला इसके साथ मैं जोड़ूंगा तो इतना तो मार्जिन में चला जाएगा इस सिलाई में, ये देखें, ठीक है, ये आधा इंच के करीब मार्जिन सिलाई में चला जाएगा। अब इस जगह से आपको जो पॉकेट का साइज़ रखना है वो रखना है छः इंच। तो देखिए इस जगह से निशान लगाते हुए यहाँ पे छः इंच पे आपको एक निशान लगाना है। अब दोस्तों यहाँ पर इस पॉकेट को हमने करना है बंद, किस प्रकार से, देखें यहाँ से सिलाई लगाएंगे किनारे पर। तो फ्रेंड्स ये था पॉकेट लगाने का दूसरा तरीका जो कि मैंने आपको बता दिया है। अब दोस्तों पॉकेट लगाने के दोनों तरीके तो मैंने आपको बता दिए हैं, लेकिन अगर आप इसमें पीछे वाले पार्ट को जब अटैच करोगे तो किस प्रकार से करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स पहले मैं आपको बताता हूँ ये वाली पॉकेट जो मैंने पहले बनाई थी इसको आपने किस प्रकार से इसकी सिलाई करनी है पीछे वाले पल्ले के साथ। तो दोस्तों आपने बैक वाले पार्ट को उठाना है, उसके ऊपर आपने इसको इस प्रकार से रख लेना है और जो सिलाई आपको स्टार्टिंग करनी है वो नीचे से स्टार्टिंग करनी है। और दोस्तों सिलाई लगाते समय जब आप इस जगह पे पहुंच जाओगे तो फिर मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से आपको इसकी सिलाई करनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए नीचे से सिलाई जब आप लगाते लगाते ऊपर इस जगह पर आ जाते हो जहाँ पर आपकी पॉकेट है, तो यहाँ पर सिलाई थोड़ी सी आपको सावधानी पूर्वक लगानी है। ये देखें अब ये जो सिलाई आपको दिख रही है इसी सिलाई के ऊपर आपको सिलाई लगानी है। अब इस चीज़ का ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ये देखिए ये जो मैंने कट लगाया था, कट लगाते समय जब हम इस सिलाई को लगाते हैं तो आपकी पॉकेट साथ में ना सिल जाए, तो नीचे से जो पॉकेट इसको थोड़ा इस तरह सरकाते हुए, ये देखिए सरकाते हुए फिर आपको सिलाई लगानी है। देखें पॉकेट को थोड़ा इस तरफ सरका लें ताकि नीचे से पॉकेट साथ में इसकी सिलाई ना हो जाए और इसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगा दें। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको थोड़ा खोल के दिखा देता हूँ। ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हो ये जो पॉकेट थी हमारी पीछे वाले पार्ट के साथ मैंने इसको अटैच कर लिया है और पॉकेट बिल्कुल अलग है और सिलाई कहीं से भी आपको कोई रफ सिलाई नज़र नहीं आ रही होगी। तो दोस्तों एक तरफ तो पॉकेट लग चुकी है, अब मैं आपको दूसरी तरफ भी पॉकेट बता देता हूँ कैसे लगानी है। तो फ्रेंड्स अब देखिए ये है इसका दूसरा पल्ला, ये इसका पीछे वाला हिस्सा है और ये पॉकेट जो मैंने लगाई थी राइट हैंड की तरफ, यहाँ से आपको ऊपर से सिलाई इसकी स्टार्ट करनी है और यहाँ से देखें सिलाई लगाते हुए ये सिलाई लगाना बहुत ही आसान है। फ्रेंड्स ये देखिए मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, ये जो पॉकेट है कुछ आपको इस प्रकार से नज़र आएगी, ये देखें। तो ये भी पॉकेट बहुत आसानी से आप इस प्रकार से बना सकते हो। तो फ्रेंड्स पॉकेट बनाने के बाद पॉकेट को मैंने अटैच करके भी आपको दिखा दिया है। और इस प्रकार से दोस्तों आज की जो वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूं, जिसमें मैंने आपको बताया पॉकेट लगाने के, पॉकेट बनाने के दो अलग-अलग तरीके। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.